Hello friends, welcome back to my channel. आज मैं कुछ ऐसे hanging basket plant के बारे में बात करूंगी जिन्हें आप फरवरी के महीने में आसानी से लगा सकते हैं। ये देखने में तो खूबसूरत लगते ही हैं, इनकी केयर भी बहुत कम करनी पड़ती है और ये बहुत ही आसानी से ग्रो हो जाते हैं। अगर आपकी बालकनी में कम धूप आती है और आप ज़्यादा केयर नहीं कर पाते हैं और आपको हैंगिंग प्लांट अच्छे लगते हैं तो इन प्लांट को लगाना बिल्कुल मत भूलिएगा। तो चलिए जानते हैं अपने 10 ऐसे हैंगिंग प्लांट के बारे में जिन्हें आप फरवरी माह में ग्रो कर सकते हैं। नंबर एक, स्ट्रिंग ऑफ पर्ल। फ्रेंड्स, ये पौधा देखने में मोतियों की माला जैसा लगता है। ये पौधा फ्रेंड्स ऊपर की ओर नहीं नीचे की ओर बढ़ता है, जिस वजह से इसे लटकने वाले गमले में ही लगाना चाहिए। ये पौधा अगर आपके घर में हल्की धूप आती है वहाँ पर लगाइए, बहुत जल्दी ये ग्रो कर जाता है। चलिए फ्रेंड्स, अब बात करते हैं दूसरे नंबर प्लांट के बारे में। दूसरे नंबर का प्लांट है money plant. Friends, money plant घर में लगाना बहुत शुभ माना जाता है। इस पौधे को फ्रेंड्स आप मिट्टी और पानी दोनों में ही ग्रो कर सकते हैं। फ्रेंड्स, इस पौधे पर अगर स्प्रे द्वारा पानी दिया जाए तो यह पौधा हमेशा घना और हरा बना रहता है। इस पौधे की ज़्यादा केयर नहीं करनी पड़ती है, आपको सिर्फ इसकी पीली पत्तियां हटानी है और टाइम पे थोड़ा सा फर्टिलाइज़र देना है। आप इसे बहुत ही छोटी सी कटिंग से भी ग्रो कर सकते हैं। नंबर तीन पर है बरोस टेल प्लांट। यह पौधा अंगूर के गुच्छों की तरह दिखता है, जिसकी वजह से लटकने वाले गमलों में लगाने से ये और भी ज़्यादा खूबसूरत लगता है। बरोस टेल प्लांट को कम धूप वाली जगह पे ही लगाना चाहिए और आप इसे एक सिंगल पत्ती से भी ग्रो कर सकते हैं। हमारा फोर्थ नंबर का प्लांट है स्ट्रिंग ऑफ रूबीज। एक बार ये पौधा लगाने पर ये काफ़ी साल जीवित रहता है। इस पौधे को फ्रेंड्स पानी की बहुत कम आवश्यकता होती है। ये पौधा भी आम पौधों की तरह कटिंग से ग्रो किया जा सकता है। अगर आपको हैंगिंग प्लांट अच्छे लगते हैं तो इस पौधे को अपने घर में ज़रूर शामिल करिएगा। ये पौधा ज़्यादा केयर नहीं मांगता, कम धूप कम पानी में भी चल जाता है और कटिंग से आसानी से ग्रो हो जाता है। चलिए बढ़ते हैं अपने पाँचवें नंबर प्लांट के बारे में। पाँचवें नंबर का प्लांट है बॉस्टन फर्न। ये पौधा बहुत तेज़ी से फैलता है और हैंगिंग पॉट में लगा हुआ बहुत ही खूबसूरत लगता है। ये पौधा भी बालकनी जैसी कम धूप वाली जगह में लगाना चाहिए। अगर फ्रेंड्स आपको अपने आसपास खूब सारी हरियाली पसंद है तो आपको ये पौधा ज़रूर लगाना चाहिए। और फ्रेंड्स इसके एक पौधे से हजारों पौधे बना सकते हैं। जैसा कि मैंने कहा था, ये पौधा बहुत जल्दी फैलता है और बहुत जल्दी मल्टीपल हो जाता है। हमारा अगला हैंगिंग प्लांट है पोर्चुलाका। पोर्चुलाका को मॉस रोज नाइन ओ क्लॉक और नौबजिया के नाम से भी जाना जाता है। आप इसे किस नाम से बुलाते हैं मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। ये फ्रेंड्स एक ऐसा पौधा है जिसमें बहुत सारे खूबसूरत फूल एक साथ खिलते हैं। इस पौधे को ऐसी जगह लगाना चाहिए जहां इसे ज़्यादा से ज़्यादा धूप मिल सके। इसके आपको नर्सरी में बहुत सारे कलर मिल जाएंगे। इसे कटिंग से ग्रो किया जा सकता है। इसे आप हैंगिंग बास्केट में लगाएंगे तो बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत लगता है। और फ्रेंड्स आपके पास इसके कौन से कलर हैं हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। मेरे पास तो बहुत सारे कलर हैं। इस पौधे को आप बसंत ऋतु में बीज या फिर कटिंग से उगा सकते हैं। हमारा नेक्स्ट प्लांट है स्ट्रिंग ऑफ बनानास। इस पौधे की छोटी छोटी पत्तियां देखने में केले की तरह लगती हैं, तो इसलिए इसे स्ट्रिंग ऑफ बनाना कहा जाता है। फ्रेंड्स ये एक सकुलेंट प्रजाति का पौधा है। इसकी वजह से इसे बहुत कम पानी की आवश्यकता होती है। ये पौधा भी फ्रेंड्स ज़्यादातर कटिंग से लगाया जाता है। इस पौधे को भी फ्रेंड्स कम धूप वाली जगह पर लगाना चाहिए। कम धूप से ये बहुत जल्दी ग्रो होता है। और फ्रेंड्स अगर वीडियो पसंद आ रहा हो तो प्लीज़ एक लाइक ज़रूर करें। अगर इनमें से कोई भी प्लांट आपके पास है तो हमें कमेंट करके ज़रूर बताएं। और हाँ, ये बताना ना भूलें आप हैंगिंग प्लांट की केयर कैसे करते हैं। चलिए जानते हैं अपने नेक्स्ट प्लांट के बारे में जिसे आप फरवरी माह में ग्रो कर सकते हैं।
तो हम
हमारा नेक्स्ट प्लांट है बेबी टीयर प्लांट। इस पौधे की छोटी और गोल पत्तियां देखने में बिल्कुल बेबी के आंसुओं जैसी लगती हैं, इसीलिए इसे बेबी टीयर प्लांट कहा जाता है।
इसीलिए
ये पौधा भी हैंगिंग प्लांट में लगने के बाद घर की शोभा बढ़ाता है। इस पौधे की कटिंग लगाकर आप इसे मुफ्त में तैयार कर सकते हैं।
इस
नेक्स्ट प्लांट है स्पाइडर प्लांट। स्पाइडर प्लांट घर में कम धूप वाली जगह पर जरूर लगाना चाहिए क्योंकि ये पौधा हवा को बहुत तेजी से साफ करता है। इस पौधे की पत्तियां दूर से देखने में मकड़ी जैसी लगती हैं, इसलिए इसे अंग्रेजी में स्पाइडर प्लांट कहा जाता है। ये पौधा तेजी से ग्रोथ पकड़ता है। इसमें काफ़ी सारे बेबी प्लांट आने लगते हैं जिन्हें आप पानी और मिट्टी दोनों में ही लगा सकते हैं। हमारा नेक्स्ट प्लांट है और आखिरी प्लांट वंडरिंग ज्यू। इस पौधे की एक ही पत्ती में हरा, काला, सफ़ेद और जामुनी रंग होता है, इसलिए ये खूबसूरत बेल वर्गीय पौधा अपने घर में जरूर लगाना चाहिए। ये हैंगिंग बास्केट में लगा हुआ काफी खूबसूरत लगता है। फ्रेंड्स इसे आप एक छोटी पत्ती से भी ग्रो कर सकते हैं। छोटी सी छोटी कटिंग इसकी आसानी से चल जाती है। इस पौधे को भी कम धूप और कम पानी की आवश्यकता होती है। तो फ्रेंड्स आपको कौन सा प्लांट सबसे ज़्यादा पसंद आया? अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल पर नए हैं तो चैनल सब्सक्राइब करें। इसी तरह से अच्छी अच्छी जानकारी प्राप्त करने के लिए हमसे जुड़े रहें। अभी के लिए इतना ही, मिलते हैं अपने नेक्स्ट वीडियो में। Thank you.